जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर hindi_sahitya के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हिंदी के मॉडल प्रश्न है ये अपने, तो इसको पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना यहाँ पर ये अभ्यास, बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं। तो देखिए यहाँ पर आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है तो देख लेते हैं। ये है आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन, जगदम्बा बाबू गांव आ रहे हैं कहानी है। आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं और आखिरी में आपके लिए बताना कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बनी हैं। तो बताइए, जगदम्बा बाबू गांव आ रहे हैं कहानी है, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह चित्रा मुदगल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी सॉरी विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। यहाँ पर आपके लिए बताना घोष वर्ण है, तो घोष वर्ण कौन सा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो में घोष वर्ण है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है, माँ आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। छात्र आंदोलन पर लिखित उपन्यास कौन सा है? क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर बताना है। छात्र आंदोलन पर लिखित उपन्यास कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर तीन का आपका जो राइट आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि अपना मोर्चा, अपना मोर्चा आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है प्रेमचंद का उर्दू कहानी संग्रह है, तो प्रेमचंद का उर्दू, उर्दू कहानी संग्रह जो है सोजे वतन, प्रेम पूर्णिमा, कफन या समर यात्रा। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है चार का विकल्प नंबर एक यानी कि सोजे वतन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो देखिए यहाँ पर थोड़ी सा यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा गया है कि देखिए कमलेश्वर का कौन सा उपन्यास भारत विभाजन पर लिखा गया है? तो डाक बंगला है, काली आंधी है, या कितने पाकिस्तान, या सुबह दोपहर शाम। तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, तीन राइट आंसर विकल्प नंबर तीन कितने पाकिस्तान आपका सही आंसर है। पूर्वी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है ये आपके लिए बताना है। तो पूर्वी हिंदी का जो विकास हुआ है वह किस अपभ्रंश से हुआ है? तो क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है आपका वह है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि अर्धमागधी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात पूछा गया है नई कहानी आंदोलन के प्रमुख कहानीकार कौन है? तो मोहन राकेश हैं, जैनेन्द्र हैं, यशपाल हैं, इलाचंद्र जोशी हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है मोहन राकेश, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है इनमें से मूर्धन्य व्यंजन है। क्वेश्चन नंबर आठ है अपने यहाँ पर, और आठ का जो सही आंसर है मूर्धन्य व्यंजन बताना है आपके लिए यहाँ पर। तो आठ का आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है, डा और ढा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है यहाँ पर, शुद्ध वर्तनी कौन सी होगी? क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का राइट आंसर है आपका यहाँ पर शुद्ध वर्तनी आपका यहाँ पर देखिए ये दोनों जो हैं एक से यहाँ पर हैं। तो बिल्कुल इनमें से विकल्प नंबर दो या विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। गीत गोविंद की रचयिता कौन है? कालिदास हैं, भारवी हैं, बाणभट्ट हैं, जयदेव हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और गीत गोविंद के जो रचयिता हैं वह हैं कौन? जयदेव। जयदेव आपका यहाँ पर राइट आंसर है। शूद्रक का वास्तविक नाम था, ये आपके लिए बताना क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा। शूद्रक का वास्तविक नाम था तो आपका ग्यारह का विकल्प नंबर एक सिमुक्त आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। दो पर्वतों के बीच की भूमि क्या कहा जाता है, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह क्या होगा, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है उपत्यका, उपत्यका या आप उपत्यका आपका यहाँ पर सही आंसर है। जो गणना योग्य ना हो, तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है, जो गणना योग्य ना हो तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है, तो तेरह का राइट आंसर होगा आपका असंख्य, असंख्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर पूछा गया है आपसे, नारी तुम केवल श्रद्धा हो पंक्ति में शब्द शक्ति है, अभिधा है, लक्षणा है, व्यंजना है या सभी है। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर बताना है, तो चौदह का विकल्प नंबर बी व्यंजना आपका सही आंसर। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द यहाँ पर पंद्रह में राइट आंसर क्या होगा? पंद्रहवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और शुद्ध वर्तनी में अंजलि आपका इस प्रकार जो लिखा है आपका विकल्प नंबर डी, ये आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। सही वर्तनी वाले शब्द यहाँ पर कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण है और सभी के लिए पता होगा। यहाँ पर आषाढ़, ये जो है आषाढ़ इस प्रकार लिखते हैं आषाढ़, ये आपका शुद्ध वर्तनी है, विकल्प नंबर बी। पिसुन का पर्यायवाची शब्द है, पिसुन का पर्यायवाची क्वेश्चन नंबर है आपका सत्रह, सत्रह का राइट आंसर विकल्प नंबर डी यानी कि चुगलखोर आपका सही आंसर है, चुगलखोर आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है शिवपाल गंज की कथा पर आधारित उपन्यास है, कौन सा है ये आपके लिए बताने। क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर, अठारह का राइट आंसर क्या है? शिवपाल गंज की कथा पर आधारित उपन्यास कौन सा है? तो अठारह का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर एक यानी कि राग दरबारी आपका यहाँ पर सही आंसर है। रामचंद्रिका में छंद हैं, रामचंद्रिका में कितने छंद हैं तो आपके यहाँ पर विकल्प में नहीं दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपके इनमें से कोई नहीं राइट आंसर होगा। रामचंद्रिका में जो छंद हैं भाई कितने हैं, सत्रह सौ सत्रह आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? कविता करके तुलसी न लसे पंक्ति है। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर बताना है। कविता करके तुलसी न लसे हरिऔध केशवदास तुलसीदास मैथिली शरण गुप्त, ये पंक्ति किसकी है? तो बीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है। मीरा की भक्ति है, मीरा की भक्ति माधुर्य भाव, दोनों दास्य भाव, साख्य भाव, ये चार विकल्प हैं।
तो मीरा की, मीराबाई की जो भक्ति है वह है किस भाव की है? इक्कीस का राइट आंसर है माधुर्य भाव, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, उपनिवेश में स्त्री किसकी रचना है? उपनिवेश में स्त्री किसकी रचना है? प्रभा खेतान, सुधा या अनामिका या क्षमा शर्मा। तो आपका बाईस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि प्रभा खेतान आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, साहित्य दर्पण है, साहित्य दर्पण है ये मम्मट, विश्वनाथ, रुद्रट या जगन्नाथ। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का आपका जो राइट आंसर है वह है तेईस का क्या है राइट आंसर? इसका आंसर आपके लिए जो है कमेंट में बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। तेईस का आप आंसर कमेंट में जरूर बताएं। और यहाँ पर चौबीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, आलवार भक्तों की संख्या है, तो आलवार भक्तों की संख्या आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर, चौबीस का राइट आंसर क्या है? आलवार भक्तों की संख्या सभी के लिए पता है कि बारह है, बिल्कुल सही। नाथों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर आपको नाथों की संख्या बताना है, तो नाथों की संख्या कितनी है? तो आपका पच्चीस का राइट आंसर डी होगा, नौ, नौ है नाथों की संख्या कितनी, नौ आपका राइट आंसर, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, वीभत्स, वीभत्स रस का स्थायी भाव आपके लिए बताना है, शोक, आश्चर्य, उत्साह या जुगुप्सा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, छब्बीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि जुगुप्सा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, दोहा सोरठा किस प्रकार का मात्रिक छंद है? तो ये आपके लिए बताना है, अर्धसम है, विषम है, सम है या सभी है। तो सत्ताईस का आपका जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर एक यानी कि अर्धसम आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सहत, सतह से उठता आदमी की विधा है, उपन्यास है, कविता, कहानी या नाटक। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का राइट आंसर बताना है और अट्ठाईस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर सतह से उठता आदमी की विधा है, तो अट्ठाईस का विकल्प नंबर बी राइट आंसर है कहानी। कहानी आपका सही आंसर होगा यहाँ पर, बिल्कुल सही। अज्ञेय की कहानी नहीं है, देखिए नहीं पूछा है आपसे, नहीं है तो अज्ञेय की जो कहानी नहीं है वह कौन सी नहीं है? तो मलबे का मालिक आपका यहाँ पर सही आंसर है। मलबे का मालिक ये जो कहानी है अज्ञेय की नहीं है, याद रखना है, बिल्कुल सही। ये कहानी जो है किसकी है? मोहन राकेश की। मोहन राकेश याद रखना, मलबे का मालिक के जो कहानीकार हैं मोहन राकेश हैं। अगला क्वेश्चन है, कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर बताना है, कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? तो तीस का जो आपका राइट आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि पंद्रह आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निराला की बादल राग कविता का संबंध है किससे है, ये आपके लिए बताना है। छायावाद सौंदर्य से, प्रगतिवाद चेतना से, प्रयोगवादी चेतना से या नई कविता से। तो इकतीस का जो राइट आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर इकतीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी प्रगतिवादी चेतना से आपका सही आंसर है। बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल, अमृतलाल नागर, अज्ञेय, हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, बत्तीस का जो राइट आंसर है आपका बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक हैं कौन है? तो आपका डी राइट आंसर है यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर। धनिया और जुनिया प्रेमचंद के किस उपन्यास की पात्र हैं? ये आपके लिए बताना है तैंतीस का राइट आंसर। गोदान, रंगभूमि, कर्मभूमि या गबन। तो तैंतीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि गोदान आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। गोदान जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर। साहित्य का इतिहास दर्शन किसका ग्रंथ है? नामवर है नलिन विलोचन शर्मा, श्याम सुंदर दास या कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर बताएं। साहित्य का इतिहास दर्शन किसका ग्रंथ है? तो आपका चौंतीस का विकल्प नंबर राइट आंसर होगा। चौंतीस का क्या है? विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, न, नलिन विलोचन शर्मा आपका सही आंसर। भाषा और समाज ग्रंथ है हरिऔध, वियोगी हरि, रामविलास शर्मा या भोले भोलानाथ तिवारी। तो भाषा और समाज एक ग्रंथ है, किसका ग्रंथ है? तो पैंतीस का राइट आंसर बी आपका सही आंसर, रामविलास शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर बी राइट आंसर बिल्कुल सही। कॉमरेड का कोट के लेखक कौन है? संजय हैं, जैनेन्द्र हैं, यशपाल हैं या इलाचंद जोशी हैं। कॉमरेड का कोट, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है छत्तीस का विकल्प नंबर क्या होगा? एक आपका राइट आंसर है यानी कि संजय आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन करे जो नहीं कसरत, सुनी विपत्ति बाल विद्वनी की पंक्ति के रचनाकार हैं। ये जो है पंक्ति है और इसके रचनाकार कौन है? भारतेंदु है, वृंदावन है या प्रेमचंद प्रेमधन है या प्रताप नारायण मिश्र। सैंतीस का सही आंसर बताना है और डी राइट आंसर है प्रताप नारायण मिश्र आपका सही आंसर है। स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर ग्रंथ है तो एफ ई के बी ग्रीव्स, ये ग्रीव्ज, ये कोई नहीं। तो ये आपके चार विकल्प हैं आपके स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर ग्रंथ है। तो अड़तीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, ये ग्रीव्ज आपका यहाँ पर सही आंसर है। रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस का राइट आंसर बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये अपने, और इसका जो राइट आंसर है उनतालीस को रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा है? तो उनतालीस का आपका राइट आंसर विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा, रमा रमा शंकर शुक्ल रसाल आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है माधव हम परिणाम निराशा पंक्ति किसकी है? Vidyapati, Nanddas, Surdas, Parmanand Das. Question number चालीस का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। चालीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर एक यानी कि विद्यापति आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्या पूछा गया है? भक्ति काल को स्वर्ण युग सर्वप्रथम किसने कहा है? गारसा तासी या आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या ग्रियर्सन। तो आपका विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट तीन राइट आंसर है, ग्रियर्सन आपका सही आंसर। संचारी भाव की संख्या कितनी है? देखिए संचारी भाव आपसे यहाँ पर पूछा है तो कितनी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बयालीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर दो राइट आंसर है बयालीस का यानी कि तैंतीस है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? खंजन नयन में किसकी जीवनी का वर्णन है? सूरदास, केशवदास, तुलसीदास या कालिदास। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का राइट आंसर बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और तैंतालीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि सूरदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। मानस का हंस में किसकी जीवनी का वर्णन है? मानस का हंस में किसकी जीवनी का वर्णन है? तुलसीदास, कालिदास, सूरदास या गांधी जी। तो आपका चवालीस का जो सही आंसर है, चवालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि तुलसीदास आपका सही आंसर है। रस रहस्य के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है अपने यहाँ पर पैंतालीस का राइट आंसर है रस रहस्य के रचयिता है चिंतामणि, पद्माकर देव या कुलपति मिश्र। तो आपका राइट आंसर है पैंतालीस का विकल्प नंबर डी कुलपति मिश्र आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है छत्र प्रकाश किसकी रचना है? छत्र प्रकाश किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर छियालीस का राइट आंसर होगा क्या <coughs> क्या होगा राइट आंसर? छत्र प्रकाश किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर छियालीस का तीन यानी कि लाल कवि आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा है भूषण की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर है आपका सैंतालीस, सैंतालीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा भाषा भूषण। अगला क्वेश्चन है बोधा का मूल नाम क्या था? ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तालीस, बोधा का मूल नाम क्या था? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है अड़तालीस का विकल्प नंबर एक यानी कि बुद्धिसेन आपका यहाँ पर right answer, Buddhisen right answer है, बिल्कुल सही। रीतिकाल का अंतिम चरण के कवि, रीतिकाल के अंतिम चरण के कवि हैं तो यहाँ पर आपका उनचास का जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर सी यानी कि पद्माकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। द्विवेदियों को जागरण सुधार काल किसने कहा है? डॉक्टर बच्चन सह ने या आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र या मिश्र बंधु। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो पचास का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि डॉक्टर नगेंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। रक्त कमल के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर इक्यावन का राइट आंसर बताना है। तो इक्यावन का जो सही आंसर है आपका वह आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर एक लक्ष्मी नारायण लाल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भक्ति काल को लोक जागरण काल किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर बावन का सही आंसर आपके लिए बताना है। तो भक्ति काल को लोक जागरण काल किसने कहा है? तो आपका राइट आंसर है बावन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी यानी कि आपका रामविलास शर्मा आपके राइट आंसर है। गर्भ रंडारहस्य किसकी जो है कृति, कृति किस कवि की है? ये कृति बताना है आपके लिए। तो किस कवि की है ये? तो आपका यहाँ पर तिरपन का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि नाथूराम शर्मा शंकर राइट आंसर। पहाड़ दोहा किसकी कृति है? तो क्वेश्चन नंबर है आपका चौवन और चौवन का जो सही आंसर है आपका वह है आपका विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? रामसह आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन नंबर पचपन। तो फोर्ट विलियम कॉलेज जो है इसकी स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो आपका पचपन का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि अठारह सौ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, चिदम्बरा के जो रचनाकार हैं वह कौन है? ये आपके लिए बताना है, प्रसाद पंत निराला महादेवी। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है छप्पन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर छप्पन का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर, तीन राइट आंसर है, यानी कि चिदम्बरा के जो रचनाकार हैं पंत हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है रुपया तुम्हें खा गया एकांकी के लेखक कौन है? तो संतावन का आपका जो राइट आंसर है वह है आपका भगवती चरण वर्मा, राजीव सक्सेना, रघुवंश या डॉक्टर विनय। तो संतावन का राइट आंसर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर क्या है? विकल्प नंबर एक यानी कि भगवती चरण वर्मा आपका सही आंसर। हालात ये कन्हैया किसकी रचना है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर अंठावन का राइट आंसर बताना है। हालात ये कन्हैया किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर अंठावन का विकल्प नंबर सी यानी कि अमीर खुसरो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, अमीर खुसरो। अगला क्वेश्चन है आत्मबोध किसकी रचना है? गोरखनाथ, मत्स्येंद्रनाथ, जालंधर नाथ या स्वयंभू। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनसठ का जो राइट आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि गोरखनाथ आपका सही आंसर है। वैशाली की नगरवधु किसकी रचना है? वृंदावन लाल वर्मा, अमृतलाल नागर, चतुरसेन शास्त्री, अमृत राय। तो क्वेश्चन नंबर साठ है और इसका जो सही आंसर है आपका वह है आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, चतुरसेन शास्त्री आपका सही आंसर होगा। कैदी की पत्नी कृति के लेखक कौन है? तो कैदी की पत्नी कृति है जैनेन्द्र या धर्मवीर भारती, रामवृक्ष बेनीपुरी या भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्वेश्चन नंबर है इकसठ और इकसठ का जो सही आंसर है आपका वह है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि रामवृक्ष बेनीपुरी आपका सही आंसर है। अष्टयाम किसकी रचना है? ये रचना महत्वपूर्ण है अष्टयाम, और इसके जो रचनाकार हैं देव हैं, भूषण है, सेनापति या मतीराम। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बासठ का सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि देव आपका यहाँ पर सही आंसर है। देव जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। मोर का पर्यायवाची आपके लिए बताना है, मोर का पर्यायवाची यहाँ पर क्या होगा? तो मोर का जो पर्यायवाची होगा वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि कलापी। कलापी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। बरवैया नायिका भेद की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर चौंसठ का राइट आंसर आपके लिए बताना है। बरवैया नायिका भेद के रचनाकार रचयिता कौन है? तो नंददास हैं, रहीम है, तुलसीदास हैं, कृष्णदास हैं। तो चौंसठ का जो राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि रहीम आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर देखिए इस नहीं लिखा, यहाँ पर रस मीमांसा लिखा है, तो यहाँ पर रस है। रस मीमांसा के नाम आलोचना पुस्तक के पुस्तिका के लेखक बताना है, तो रस मीमांसा के लेखक आपके लिए बताना है, तो कौन है? तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ का राइट आंसर क्या है? डॉक्टर नगेंद्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, रघुवंश या मुक्तिबोध। तो पैंसठ का राइट आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन है भूषण का प्रिय काव्य रस था, तो कौन सा था? करुण, श्रृंगार, शांत या वीर। क्वेश्चन नंबर है छियासठ और छियासठ का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी, विकल्प नंबर चार राइट आंसर है यानी कि वीर। इनका वीर जो है प्रिय काव्य था, वीर रस जो है भूषण जी का। अगला क्वेश्चन है महाराज दशरथ यथा नाम तथा गुण थे, ये आपके लिए बताना है।
महा-, महाराज दशरथ यथा नाम तथा गुण थे, नाम मात्र की उपयोगिता, उपयोगिता विहीन, जैसा नाम वैसा ए, ए, काम, वैसा ही गुण या गुणवान। ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर क्या होगा? तो सड़सठ का आपका बी राइट आंसर है। देखिए बी में देखिए दशरथ महाराजा महाराज दशरथ यथा नाम तथा गुण थे, जैसा नाम वैसे ही गुण, इस प्रकार आपका ये जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गेहूं और गुलाब की रचना विधा है, ये आपके लिए बताना है। निबंध है, कहानी है, नाटक है, उपन्यास है, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर अड़सठ, अड़सठ का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? तो बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने बताया है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक यानी कि निबंध है। ए, गली आगे मुड़ती है के लेखक कौन है? तो गली आगे मुड़ती है नामवर से हैं, शिव प्रसाद से हैं, अज्ञेय या मोहन राकेश। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? शिव प्रसाद से हैं आपका सही आंसर है। कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि हैं कौन है? त्रिलोचन है, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, नागार्जुन या अज्ञेय। कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि कौन है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर आपका सी यानी कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए अयोध्या से उपाध्याय हरिवंश द्वारा लिखित काव्य ग्रंथ है, तो कौन सा है ये आपके लिए बताना। 71 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है क्या है? चौकी चौपदी आपका सही आंसर है। रामचरित मानस में कुल कितने कांड हैं, ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सभी के लिए पता होगा। 72 का राइट आंसर बताना है। रामचरित मानस में कुल कितने कांड हैं? तो बहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि सात कांड है, सात आपका यहाँ पर सही आंसर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तिहत्तर पूछा गया है, विवाह विवाह वानुभाव व्यभिचारी संयोग का दृश्य निष्पत्ति को प्रतिपादित किया है दंडी, भरतमुनि, भारवी या वामन। तो इसको प्रतिपादित क्या है? तो क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि भरतमुनि आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? निराला की कविता राम की शक्ति पूजा पर किस रचना का सर्वाधिक प्रभाव है? तो वह कौन सी रचना है जिसका सर्वाधिक प्रभाव है? तो क्वेश्चन नंबर चौहत्तर का राइट आंसर आपके लिए बताना है और विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है कृत्तिवास रामायण। कृत्तिवास रामायण राइट आंसर है। हिंदी का प्रथम पत्र उदंत मार्तंड प्रकाशित था, तो ये साप्ताहिक, दैनिक, मासिक या त्रैमासिक। तो पचहत्तर का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि साप्ताहिक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। प्रेम सागर के लेखक कौन है? अगला क्वेश्चन, प्रेम सागर के लेखक क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का राइट आंसर सदल मिश्र थे, सदा सुखलाल थे, लल्लू लाल, इंसान लखा। तो क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का जो राइट आंसर है वह आपका यहाँ पर विकल्प नंबर छिहत्तर का बी यानी कि लल्लू लाल आपका राइट आंसर है प्रेम सागर के लेखक। निशा निमंत्रण के रचनाकार कौन है?
क्वेश्चन नंबर सतहत्तर का राइट आंसर बताना है। तो निशा निमंत्रण के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन कौन है? तो आपका राइट आंसर हरिवंश राय बच्चन, यानी कि विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, प्रत्यक्ष का विलोम होगा, क्या होगा प्रत्यक्ष का विलोम, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, अठहत्तर का राइट आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह है आपका परोक्ष, विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। भारत भारती में किस भावना की रूपरेखा है? दैन्य भावना, प्रेम भावना, राष्ट्रीय भावना, भक्ति भावना। क्वेश्चन नंबर है आपका उन्यासी, उन्यासी का जो सही आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर, राष्ट्रीय भावना आपका सही आंसर है। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द कौन सा है? अस्सी का राइट आंसर बताना है। शुद्ध शब्द बताइए यहाँ पर, पूजनीय, पूजनीय, पूजनीय या पूजनीय। तो आपके यहाँ पर राइट आंसर क्या है? अस्सी का बताना है, तो विकल्प नंबर सी यानी कि पूजनीय, ये जो है शुद्ध लिखा है पूजनीय इस प्रकार। तो विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द यहाँ पर भी आपके लिए बताना है, तो इक्यासी का राइट आंसर होगा जिजीविषा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन क्या है? अभिन्न शब्द का संधि विच्छेद होगा, अभिन्न का संधि विच्छेद क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर बयासी और बयासी का राइट आंसर विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, सॉरी बी, हाँ विकल्प नंबर दो राइट आंसर है, आ प्लस आ धन भिन्न आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गीतिका के रचनाकार का नाम आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरासी, गीतिका के रचनाकार कौन है? प्रसाद पंत, निराला, महादेवी वर्मा। तो आपका राइट आंसर है जो निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, अंधे की लकड़ी का तात्पर्य है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? अंधे की लकड़ी का तात्पर्य क्या है? तो चौरासी का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि एक ही सहारा, एक ही सहारा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। सुधन आगतम में कौन सी संधि है? सुधन आगतम में संधि बताना है, जल्दी से बता दीजिए क्या होगा इसका राइट आंसर। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। सुधन आगतम में कौन सी संधि है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है पचासी का विकल्प नंबर एक यण संधि, यण संधि आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, जय पराजय में समास है अवयवी या बहुव्रीहि द्वंद्व या द्विगु। जय पराजय, तो आपका छियासी का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका राइट आंसर है छियासी का सी राइट आंसर है, यानी कि द्वंद्व आपका यहाँ पर सही आंसर है, द्वंद्व आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। जय मयंक जसचंद्रिका के रचयिता आपके लिए बताना है, भट्ट केदार हैं, नरपति नाल है, मधुकर कवि हैं या नल्लस हैं। सतासी का सही आंसर बताना है। सतासी का सही आंसर आपका मधुकर कवि आपका राइट आंसर होगा, मधुकर कवि। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस उपन्यास का कथानक भारत पाकिस्तान विभाजन पर आधारित नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे, तो नहीं में आपका जो राइट आंसर होगा झूठा सच है, आधा गांव, तमस या कर्मभूमि। तो क्वेश्चन नंबर अठासी का जो राइट आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि कर्मभूमि। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द छांटना है आपके लिए यहाँ पर। कवित्री में शुद्ध शब्द कौन सा होगा ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर नवासी का राइट आंसर, नवासी का राइट आंसर होगा कवित्री। कवित्री यानी ये जो विकल्प नंबर दो में दिया गया है वह राइट आंसर आपका यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या है, गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत में की थी? तो ये आपके लिए नब्बे का आंसर बताना है। क्या होगा नब्बे का राइट आंसर? किस संवत में की थी गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरित की रामचरितमानस की रचना? तो संवत सोलह सौ इकतीस आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक। कवित्त रत्नाकर के रचनाकार कौन है? कवित्त रत्नाकर के रचनाकार आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका 91 का जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर क्या है, विकल्प नंबर एक यानी कि सेनापति आपका सही आंसर है। कबीर वाणी के डिक्टेटर थे, यह अभिमत है किस आलोचक का है? वह कौन थे आलोचक जिनका यह अभिमत है? तो 92 का राइट आंसर विकल्प नंबर बी डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जिसकी आशा न की गई हो उसे क्या कहा जाता है? निराशा, उपेक्षा, अप्रत्याशित या असंभव। 93 का राइट आंसर है अप्रत्याशित। अप्रत्याशित आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। महाकवि कालिदास किस अलंकार के लिए प्रसिद्ध हैं? उपमा, उत्प्रेक्ष, श्लेष, रूपक। चौरानवे का राइट आंसर बताना है। तो विकल्प नंबर एक यानी कि उपमा आपका यहाँ पर सही आंसर है। उपमा जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। सूरदास किस उपन्यास का पात्र है? रंगभूमि, गमन, कर्मभूमि या मानस का हंस। क्वेश्चन नंबर 95 का राइट आंसर बताइए, सूरदास किस उपन्यास का पात्र है? 95 का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि रंगभूमि आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अष्टचाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? नंददास किसके शिष्य थे? नंददास, और ये जो है अष्टचाप के प्रमुख कवि थे। और ये जो शिष्य थे तो किसके थे? तो आपका राइट आंसर है विट्ठलनाथ, विकल्प नंबर दो राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि का विकास हुआ है खरोष्टी से, मराठी से, फारसी से या ब्राह्मी से? तो क्वेश्चन नंबर 97 का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर क्या राइट आंसर? तो विकल्प नंबर डी यानी कि ब्राह्मी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्या पूछा गया है? हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा के कितने भाग प्रकाशित हैं? एक, दो, तीन, चार, ये आपके चार विकल्प हैं। तो हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा के कितने भाग प्रकाशित हैं? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि चार भाग प्रकाशित हैं। रसज्ञ रंजन के सुप्रसिद्ध निबंधकार की कृति है रसज्ञ रंजन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। और 99 का जो सही आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर 99 का विकल्प नंबर बी यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह बताना है आपके लिए, चिन्ह कौन सा है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, यहाँ पर सौ का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि को। को आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो राइट आंसर है को। कान भरना मुहावरे का अर्थ बताना है यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? कान भरना यानी कि क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि धोखा देना। कान भरना का आपका अर्थ होगा विकल्प नंबर सी होगा यहाँ पर राइट आंसर, चुगली करना, धोखा देना नहीं, चुगली करना आपके यहाँ पर सही आंसर है। कान भरना मुहावरे का अर्थ है चुगली करना। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए देव कवि किस जिले के थे, ये आपके लिए बताना है क्या होगा राइट आंसर। देव जो थे ये किस जिले के थे, देव कवि? तो विकल्प नंबर दो आपका राइट आंसर है, इटावा आपका यहाँ पर सही आंसर है। पृथ्वीराज रासो महाकाव्य की रचयिता कौन है? हेमचंद्र, अमीर खुसरो, परमाल रासो, चंदवरदाई। तो इसका जो राइट आंसर है चंदवरदाई आपका यहाँ पर सही आंसर है, चंद्रवरदाई बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है। अगला क्वेश्चन है, कुवलयानंद के रचयिता कौन है? भामह है, पंडित राज जगन्नाथ हैं, दंडी हैं, अप्पा अप्पा दीक्षित होगा यहाँ पर। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 104 का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी अप्पा दीक्षित आपका राइट आंसर है। मति शब्द के षष्ठी एक वचन का रूप है, मति का, मति शब्द का षष्ठी एक वचन का रूप है। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है 105 का विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट, विकल्प नंबर दो राइट आंसर है मत्याह। अगला क्वेश्चन है, अवधि किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो छह का सही आंसर बताना है और छह का जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर क्या है, ये आपके चार विकल्प हैं। तो छह का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी यानी कि पूर्वी हिंदी राइट आंसर है। शिवराज भूषण के रचनाकार हैं भूषण ठाकुर, रत्नाकर आलम। तो सात का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि भूषण। हनुष नाटक के रचनाकार कौन है? कुसुम कुमार, भीष्म साहनी या रमेश बख्शी, मोहन राकेश। तो हनुष नाटक के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन है? तो दस का राइट आंसर है यहाँ, सॉरी एक आठ का राइट आंसर बताना है। तो आठ का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी भीष्म साहनी। निम्नलिखित में से कौन कथाकार नहीं है? क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर बताइए। तो कौन से कथाकार नहीं है यहाँ पर पूछा है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा? तो आपका निर्मला जैन आपका राइट आंसर है, ये कथाकार नहीं है। अगला क्वेश्चन है, आदिकाल के लिए बीज वपन काल नामकरण किसने किया है, ये आपके लिए बताना है। आदिकाल के लिए जो बीज वपन काल नामकरण किया है महावीर प्रसाद द्विवेदी, अज्ञेय हजारी प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन, किसने किया है? तो दस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक महावीर प्रसाद द्विवेदी। गद्य पद्य मिश्रित काव्य को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह का राइट आंसर।
क्या है राइट आंसर? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है, ग्यारह का राइट आंसर बताना है, तो आपका सही आंसर है ग्यारह का विकल्प नंबर सी यानी कि चंपू काव्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल सही राइट आंसर बताया यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा लिखित गेहूं और गुलाब में गेहूं, गेहूं और गुलाब में गुलाब किसका प्रतीक है? तो इनमें से कोई नहीं आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये है आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 क्या पूछा गया है, देखिए राजा निर्वसिया कहानी के लेखक कौन है? तो ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर, और इसका जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर है आपका कमलेश्वर, रविंद्र कालिया, रघुवंश, हरिवंश राय, हरिशंकर परसाई। तो 113 का राइट आंसर विकल्प नंबर एक कमलेश्वर आपका सही आंसर। निर्वेद का स्थायी भाव बताना है, निर्वेद स्थायी भाव है तो शांत रस, रौद्र रस या करुण रस या भयानक रस। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चौदह का विकल्प नंबर बी यानी कि शांत रस, शांत रस का। अगला क्वेश्चन है आल, आल्पीन, आल्पीन और गमला किस विदेशी भाषा शब्द, विदेशी भाषा के शब्द हैं? आल्पीन और गमला बताना ही है, पुर्तगाल, अंग्रेज, फ्रेंच, जापान। तो ये आपके चार विकल्प हैं। तो पंद्रह का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि पुर्तगाली का है, पुर्तगाली आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। कोणार्क नाटक की रचना किसने की है? क्वेश्चन नंबर 116 का सही आंसर, तो 16 का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी यानी कि जगदीश चंद्र माथुर आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सत्रह पूछा गया, वैराग्य संदीपनी किस कवि की रचना है? तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास, नंददास। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राइट आंसर विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है तुलसीदास। अगला क्वेश्चन पूछा है अकरावट काव्य कृति के रचयिता कौन है, तो बताइए उन्नीस का राइट आंसर बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर उन्नीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है मलिक मोहम्मद जायसी। नीमा किस कवि की माता का नाम था, ये आपके लिए बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर एक बीस व क्वेश्चन पूछा गया है। और नीमा जो है किस कवि की माता का नाम था, तो कबीरदास आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है, तो बताइए। तो आपका सही आंसर है विद्रोह करना, विकल्प नंबर चार राइट आंसर है। घनानंद की काव्य कृतियां किस भाषा में है? अवधी, खड़ी बोली, ब्रज, मैथिली। तो ये आपके क्वेश्चन नंबर एक बाईस का सही आंसर बताना है। तो बाईस का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि ब्रज आपका यहाँ पर सही आंसर बाईस का बी। अगला क्वेश्चन है अतिथि का पर्यायवाची क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर बताइए। अतिथि का पर्यायवाची बताना है तो आगंतुक आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। अजन्म शब्द में समास है, अजन्म शब्द में समास बताना है तो चौबीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि अव्ययीभाव समास आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा है? राष्ट्रीय, सौराष्ट्र, राष्ट्रीय, राष्ट्रीयता। तो क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर बताना है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि राष्ट्रीयता आपका यहाँ पर सही आंसर है, राष्ट्रीयता राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी प्रकार की और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन अवश्य दबाएं और सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर अवश्य करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।